पश्चिम बंगाल के समग्र विकास के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतरित्व में केंद्र सरकार ने सतत प्रयास किये हैं बीते दस वर्षों में पश्चिम बंगाल में मोदी सरकार द्वारा रेल, रोड, बॉड़ोवेज, शिपिंग, पेट्रोलियम विभागों समेथ वर्ल्ड क्लास इंफ्रस्ट्रक्चर के निर्मान में किया गया है अभूतपूर्व निवेश और कार पश्चिम बंगाल के लोगों की बेहतर भविश्य के लिए और आधुनिक पश्चिम बंगाल के निर्मान के लिए मोदी सरकार प्रित संकल्प है और ये है मोदी जी की कैरेंटी इसी कड़ी में प्रधानमंत्री शुर्य गरेंद्र बोदी जी आज पश्चिम मंगाल को देने जा रहे हैं साथ हजार करोड रुपे से अधिक की विकास पर्यूजनाओं की सौगात और आज जब देश में कनेक्टिविटी बढ़ रही है माननिय प्रधानमंत्री जी आज पेट्रोलियम सेक्टर की दो पर्यूजनाओं का उध्गाटन कर रहे हैं इन में शामिल है खड़कपुर में बॉट्लिंग प्लांट इससे खड़कपुर के आसपास के क्षेत्रों में LPG की सुगम आपूर्ती हो सकेगी हल्दिया बरॉनी क्रूड ओल पाइपलाइन इससे बरॉनी, बोंगाई गाओं और गोहाटी रिफाइनरी तक कच्छे तेल की सुरक्षित और किफायती तरीके से आपूर्ती होगी सुनिश्चत साथी पश्चिम मंगाल में नमामी गंगे मिशन के अंदरगत हावडा, बाली तथा कमरहाटी और बारानगर में इंटरसेप्शन और डाइवर्जन IND एवं सीविच ट्रीट्मेंट प्लांट का उधगाटन होने से हुगली नदी और गंगा नदी का प्रदूशन कम होगा साथी आज हल्दिया डॉक कम्पलेक्स की ओईल जेटीज पर फायर फाइटिंग सिस्टम और तीसरी रेल माउंटेड की क्रेन RMQC का उधगाटन होने से आग लगने जैसी दुरघटनाओं का खत्रा टाला जा सकेगा वहीं रेल माउंटेड की क्रेन से कारगो और कंटीना हैंडलिंग शमता में वृत्धी होगी इसके अलावा कोल कता डॉक सिस्टम की अलग-अलग बर्थों में सुविधाओं को उन्नत करने और कारगो हैंडलिंग को आधुनिक बनाने के लिए विभिन परियोजनाओं का किया जा रहा है शिलान्यास इसके साथ ही पश्चिम बंगाल में रेल कनेक्टिविटी को मस्बूत करने वाली भारतीय रेल की तीन परियोजनाओं का आज राष्ट को समर्पन किया जा रहा है इन में शामिल है सोंडालिया चमपापकुर रेल खंड का दोहरी करन, डानकुनी भटानगर बाल्टिकुरी रेल खंड का दोहरी करन और जार ग्राम सलगा जारी रेल खंड पर नवनिर्मित तीसरी रेल लाएंग इन परियोजनाओं से पश्चिम बंगाल में कनेक्टिविटी होगी सुधरिण एवं राज्य के लोगों को मिलेगी लपीजी, स्वच जल एवं उन्नत सुवरिज निस्तारण की सुविधा और इसके साथ ही सिद्ध होगा विक्सित पश्चिम बंगाल, विक्सित भारत का स आंकार्ण